नमस्कार आप देखने द्रैंगल और मैं हूँ आपके साथ नीतु शर्मा कई बार क्रेडिट लेने की होड में लोग लापरवाही कर जाते हैं इन दिनों प्रदेश के कुछ वरिस्ट नेता ऐसा ही करते नजर आ रहे हैं जहां एक और मुखे मंत्री जंता से लोग डाउन की सकती से पालन करनी की बार-बार विनुती कर रहे हैं वहीं कॉंग्रेस से विधायक सेलफी और क्रेडिट के चक्कर में खुद के साथ ही कई और जानों को जोखी में डाल रहे हैं तस्वीरों में मास्क लगाये, दुकानों और घरों को सेनेडाइस करते दिख रहे शक्स कोई करमचारी नहीं बलकि विधानसभा के मुख्य सचे तक और विधायक महेश जोशी है जोशी साहब अपने विधानसभाद छेतर की सडकों को कोरोना से मुक्त करा निकले निकले लेकिन वो अकेले नहीं निकले उनके साथ 15-20 लोगों की भीर थी जबकि लॉक्डाउन में ये बिल्कुल गलत है वही कुछ लोग तो कोरोना की गंभीरता को छोड़ सेलफी ही लेने लग गए लेकिन सबसे ज़ादा चौकानी की बात ये है कि घरों से निकलने वाले आम लोगों पर डंडे चमकाने वाले पुलिस यहाँ जोशी साहब के साथ नजार आई यहाँ सवाल खड़ा होता है कि कोरोना जैसे गंभीर मसले को क्या इस तरह एक पबिसिटी स्टन्ट के तौर पर काम में लेना सही है महेश जोशी एक प्रभावशाली नेता है उनसे हर रोज कई लोग मिलते हैं ऐसे में अगर गलती से भी महेश जोशी किसी कोरोना पिरित के संपर्थ में आ जाते हैं तो यह प्रदेश की स्टती को बत्तर बना सकते हैं लेकिन यहां समझने के जरूरत यह है दोस्तों कि कोरोना किसी से उसका उहदा या पत पूछ कर नहीं आता है ऐसे में अगर हमारे जन प्रतिनिदी ही इसकी गंभीरता को नहीं समझेंगे तो कैसे प्रदेश को कोरोना मुख बनाया जाएगा